Hello everyone, BSc final year के पिछले वीडियो तक हमने मेजर इकोसिस्टम्स के बारे में पढ़ा था। इस वीडियो से हम नया टॉपिक शुरू करेंगे ecological succession या पारिस्थितिकीय अनुक्रमण के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ecological succession होता क्या है। Ecological succession is a general process which refers to the gradual change in condition of environment and the replacement of older species with new ones. तो ecological succession या पारिस्थितिकी अनुक्रमण एक सामान्य प्रक्रिया है। इसके अंदर धीरे धीरे होने वाले चेंजेज या परिवर्तन होते हैं जो कि उसके पर्यावरण के अंदर होते हैं। तो पर्यावरण में इसमें धीरे धीरे चेंजेज आते हैं और उनका कुछ जो वहाँ जो प्रजातियाँ होती है, यानी जो स्पीसीज पहले से मौजूद हैं, उनका रिप्लेसमेंट या प्रतिस्थापन हो जाता है नई स्पीसीज के साथ में। तो इसका मतलब है कि सक्सेशन का मतलब है कि किसी एक समय में जो प्रजातियाँ उपस्थित थी उनके स्थान पर नई प्रजातियाँ जो है वो आ, उनका स्थान ले लेती है और समय के साथ साथ ये धीरे धीरे दूसरी प्रजातियाँ जो है वहाँ पर आ जाती है और एक ऐसी अवस्था आती है जहाँ पर एक क्लाइमैक्स फॉरेस्ट यानी एक चरम समुदाय या वन अवस्था जो है प्राप्त हो जाती है। तो ये ग्रेजुअल चेंजेज जो है समय के साथ में होते रहते हैं वहाँ के पर्यावरण में और वहाँ की वनस्पतियों में। तो इसे कहते हैं ecological succession या पारिस्थितिकीय अनुक्रमण। अब बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ecological succession की पारिस्थितिकीय अनुक्रमण के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। It is a systematic process which involves changes in species structure. यह एक व्यवस्थित प्रक्रम है जिसके अंदर इस प्रक्रिया में चेंजेज होते हैं स्पीसीज के स्ट्रक्चर में, यानी वहाँ की जो जाति समुदाय है, वहाँ की संरचना है, उसमें जो है परिवर्तन आते हैं। The changes are directional. ये जो परिवर्तन होते हैं ये डायरेक्शनल या दिशीय होते हैं, यानी एक दिशा के अंदर ही चेंजेज होते हैं। And takes place as a function of time. और ये जो चेंजेज आते हैं ये किसी एक स्थान पर समय के साथ में ही उत्पन्न होते हैं। The succession occurs due to the changes in physical environment. ये जो अनुक्रमण होता है किसी पर्यावरण के अंदर, ये उसके फिजिकल एनवायरनमेंट यानी भौतिक पर्यावरण के कारण होता है। यानी जो भौतिक पर्यावरण जब चेंज होता है तो उसके कारण सक्सेशन जो है वो वहाँ पर उपस्थित होता है। एंड पॉपुलेशन ऑफ स्पीसीज, और यह सक्सेशन जो है स्पीसीज या प्रजातियों की पॉपुलेशन यानी जनसंख्या के ऊपर भी निर्भर करता है। तो ये दो मेजर फैक्टर्स हैं जिसके कारण सक्सेशन होता है, फिजिकल एनवायरनमेंट और population of species.
The changes are predictable, जो परिवर्तन होते हैं वो प्रेडिक्टेबल होते हैं यानी संभावित होते हैं। The process of succession is self going, ये जो प्रक्रिया होती है सक्सेशन या अनुक्रमण की, ये स्वतः ही होती है यानी अपने आप चलती रहती है। स्टैक एंड बायोलॉजिकली पॉसिबल, और ये जो सक्सेशन होता है जो ये स्वयं करते हैं जो अलग-अलग प्रजातियां हैं यहाँ पर, ये जैविक रूप से संभव होता है। The change also occurs due to population explosion of the species, और यहाँ पर जो चेंजेज या परिवर्तन आते हैं ये पॉपुलेशन एक्सप्लोजन्स जो होता है या जनसंख्या विस्फोट जो होती है स्पीसीज या प्रजातियों की, उसके कारण भी यह अनुक्रमण होता है। अब बात करते हैं कॉजेज ऑफ सक्सेशन या सक्सेशन के कारण की। Since succession involves a series of complex processes so there exist many causes of its occurrence. तो जो सक्सेशन या अनुक्रमण होता है इसमें एक श्रेणीबद्ध जटिल प्रक्रिया है ये एक प्रकार की, तो इसमें अनेक कारण जो है उपस्थित होते हैं जो इसका कारण बनते हैं यानी सक्सेशन के कारण होते हैं। इकोलॉजिस्ट है recognise the following three primary causes of succession. तो पारिस्थितिकी वैज्ञानिकों के अनुसार उन्होंने तीन प्रकार के प्राथमिक कारण बताए हैं जो सक्सेशन या अनुक्रमण के लिए उत्तरदायी होते हैं। फर्स्ट इसमें आते हैं इनिशियल और इनिशिएटिंग कॉजेज यानी प्रारंभिक या प्रारंभन करने वाले कारक, यानी कि ये सक्सेशन प्रारंभ किन कारणों से होता है। There there are climatic as well as biotic causes of nature. तो ये जो कारण होते हैं इनिशिएटिंग कारण, ये क्लाइमेटिक यानी जलवायु कारक भी हो सकते हैं और बायोटिक या जैविक कारक भी इनके कारण हो सकते हैं जो कि प्रकृति के अंदर उपस्थित होते हैं। The climatic causes include factors, तो क्लाइमेटिक कॉजेज यानी कि जलवायु कार, कारकों के अंदर या इनके कारणों में इंक्लूड होते हैं कुछ कारक, जैसे इरोजन एंड डिपॉजिट। इरोजन यानी मिट्टी का कटाव होना, डिपॉजिट्स यानी जमा होना, विंड हवा, आग इत्यादि, इनके कारण जो है सक्सेशन होता है। ये क्लाइमेटिक कॉजेज हैं which are caused by lightning और वॉल्केनिक एक्टिविटी। और ये जो है इनका कारण जो होते हैं वो होती है लाइटनिंग यानी बिजली गिरने के कारण जो है वो फायर या आग लगती है किसी वन में, या वॉल्केनिक एक्टिविटी यानी कि किसी ज्वालामुखीय सक्रियता के कारण। तो इनके कारण ये क्लाइमेटिक कॉजेज होते हैं जिसके कारण सक्सेशन जो है वो इंड्यूस होता है। The biotic causes include various activities of organisms. तो जैविक कारणों के अंदर अनेक प्रकार की गतिविधियां जो है शामिल होती हैं जो कि वहाँ उपस्थित जीवों की होती है।
All these causes produce the bare areas. ये सभी कारक जो है या ये सभी जो कारण हैं इनके इनके कारण खुले क्षेत्र या बेयर एरियाज या नग्न क्षेत्र जो है वो बनते हैं और destroy the existing population in an area, या पहले से उपस्थित जो पॉपुलेशन या समुदाय वहाँ पर पहले से उपस्थित होते हैं तो वो इनके कारण जो है नष्ट हो जाते हैं, क्योंकि इनमें हवा के द्वारा या आग के द्वारा या आ, किसी ज्वालामुखी के द्वारा या बिजली गिरने से वहाँ पहले जो एग्जिस्टेड समुदाय होता है वो वहाँ पर नष्ट हो जाता है और उसके स्थान पर नया समुदाय जो है बनना शुरू होता है, तो वहाँ पर सक्सेशन शुरू हो जाता है। तो ये कुछ इनिशियल कॉजेज होते हैं। दूसरा कारण आता है इकेसिस, जिसे कहते हैं आस्थापन या इसे कहते हैं कंटिन्यूइंग कॉजेज या सतत कारण। These are processes as migration, ये कुछ प्रकार की प्रक्रियाएँ हैं जैसे माइग्रेशन या पलायन करना, इकेसिस या आस्थापन यानी बाहर से नई प्रजातियों का आ जाना, एग्रीगेशन, कंपटीशन, प्रतिस्पर्धा है, रिएक्शन और उसके साथ में अन्य दूसरे जो कारक हैं वो इनके सक्सेशन के लिए उत्तरदायी होते हैं। विच कॉजेज सक्सेसिव वेव्स, और इनके कारण जो है वो अनुक्रम की तरंगें उत्पन्न होती है ऑफ पॉपुलेशंस जो कि समुदाय या पॉपुलेशन के अंदर होती है। As a result of changes, और परिवर्तन के परिणाम स्वरूप चीफली इन द एडेफिक यानी कि soil feature of the area, और मुख्यतया चेंजेज जो आते हैं वहाँ के इडेफिक फैक्टर्स यानी सॉइल के अंदर चेंजेज आते हैं उस पर्टिकुलर या विशेष क्षेत्र में, और उसके कारण जो है वहाँ पर सक्सेशन शुरू होता है। तीसरा कारण आता है स्टेबिलाईजिंग कॉजेज या स्थायी कारक कारण। These includes factors such as climate of the area, और इनके अंतर्गत जो है ये कारक आते हैं कि वहाँ की जलवायु जो है एरिया की, ये इसके अंतर्गत आती है स्टेबिलाईजिंग फैक्टर के अंतर्गत। Which result in the stabilization of community, और इसके परिणाम स्वरूप जो है वहाँ की कम्युनिटी या जो समुदाय होता है उसमें स्थायीकरण आता है, यानी स्थायी समुदाय निर्माण के लिए वहाँ के क्लाइमेटिक फैक्टर्स जो होते हैं वो सबसे अधिक उत्तरदायी होते हैं। अब बात करते हैं ट्रेंड्स ऑफ सक्सेशन या इन्हें कहते हैं फंक्शनल चेंजेज या क्रियात्मक परिवर्तन जो होते हैं। Trends of changes during ecosystem development from a young to mature stages include the following features. तो जो परिवर्तन आते हैं किसी इकोसिस्टम के निर्माण में या उसके परिवर्तन में, यानी कि उसके नए इकोसिस्टम यानी हाल ही में बना हुआ नया इकोसिस्टम और वह आगे जाके मैच्योर स्टेज या परिपक्व अवस्था तक कैसे पहुंचता है, उनको ये निम्न भागों में हम देख सकते हैं।
पहला आता है a continuous change occur in the kinds of plants and animal. एक लगातार चेंज या परिवर्तन दिखाई देता है उसके प्लांट यानी वहाँ पर उपस्थित जो वनस्पति है और वहाँ पर उपस्थित जो जंतु है, इनमें लगातार जो है वो चेंजेस देखने को मिलते हैं। दूसरा आता है an increase in diversity of species, यानी कि वहाँ की जो प्रजातियाँ हैं उनकी विभिन्नता के अंदर वृद्धि देखने को मिलती है। और the general appearance of the community और physio physiognomy keeps on become more and more complex as the succession proceed. और वहाँ पर जो कम्युनिटी या समुदाय होता है वहाँ की अपीयरेंस यानी सामान्य वो जो दिखाई देते हैं उनके अंदर जटिलता धीरे धीरे आती जाती है। तो जो वहाँ पर समुदाय होता है जो सरल प्रकार का पहले दिखाई देता है, बाद में धीरे धीरे अधिक कॉम्प्लेक्स या जटिल होता जाता है। और जैसे जैसे ये सक्सेशन आगे बढ़ता है यानी अनुक्रमण बढ़ने के साथ साथ वहाँ की कम्युनिटी के अंदर जटिलताएँ देखने को मिलती है। तीसरा फंक्शनल चेंजेस है there is a progressive increase in the amount of living biomass. तो वहाँ का जो जीवित बायोमास या जैव भार जो है उसके अंदर एक प्रोग्रेसिव इंक्रीज यानी वृद्धि जो है उनमें देखने को मिलती है। एंड डेड ऑर्गेनिक मैटर, और वहाँ पर जो उपस्थित मृत कार्बनिक पदार्थ है उनकी भी वृद्धि होती है। तो जब लिविंग बायोमास बढ़ता है तो उसके साथ साथ मरे हुए जो ऑर्गेनिक पदार्थ हैं यानी प्लांट्स और एनिमल्स जो हैं वहाँ पर उनकी संख्या बढ़ती है। Such an increase occurs in gross as well as net primary production in the initial and seral stages. तो वहाँ पर उपस्थित जितनी भी ग्रॉस या जिसे नेट प्राइमरी प्रोडक्शन या नेट प्राथमिक उत्पादकता जो होती है प्लांट्स की, वो भी वहाँ पर धीरे धीरे बढ़ती है। और इनके जो क्रम की अवस्थाएँ आती है यानी अनुक्रमण के दौरान जो अलग अलग अवस्थाएँ आती है, तो प्रत्येक अवस्था के अंदर हम देख सकते हैं कि वहाँ की ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी दोनों ही वहाँ पर बढ़ती है। तो उत्पादकता वहाँ पर धीरे धीरे बढ़ती रहती है। Thus there is more biomass accumulation, और इसके कारण अधिक बायोमास या जैव भार जो है वो बढ़ता है। Gradually reaching a huge biomass structure in the climax, और धीरे धीरे यह बहुत ही विशाल बायोमास या जैव भार का निर्माण करता है जो कि उसके चरम समुदाय के अंदर होता है। तो लास्ट में जो बनती है उसे क्लाइमैक्स कम्युनिटी या चरम समुदाय कहते हैं। तो चरम समुदाय के अंदर वहाँ पर बहुत ही अधिक मात्रा में जो है बायोमास या जैव भार जो है वो उपस्थित होता है।
नेक्स्ट आता है fourth functional change, green pigment यानी कि chlorophyll goes on increasing during the early phase of primary succession. तो प्राथमिक अनुक्रमण के दौरान उसकी प्रारंभिक अवस्था में जो हरे पिगमेंट्स होते हैं या क्लोरोफिल जिसे कहते हैं, ये अपने, अपनी जो है वृद्धि करते रहते हैं। द रेशियो ऑफ येलो और ग्रीन पिगमेंट्स रिमेन्स अराउंड टू। तो जो पीले तथा हरे जो पिगमेंट होते हैं उनका अनुपात लगभग दो के आसपास होता है इन द अर्ली स्टेज यानी प्रारंभिक अवस्था में, and increase three to five और ये बढ़ के तीन से पाँच हो जाता है क्लाइमैक्स स्टेज या चरम अवस्था के अंत में। पिगमेंट डाइवर्सिटी ऑल्सो इंक्रीजेज। तो जो ये रंजक या पिगमेंट्स होते हैं, येलो और ग्रीन पिगमेंट्स होते हैं, इनके अंदर भी और अधिक प्रकार की डाइवर्सिटी या विभिन्नताएँ देखने को मिलती है। नेक्स्ट आता है community respiration increases but the P R ratio remains more than one in seral stages. तो कम्युनिटी के अंदर रेस्पिरेशन या श्वसन जो है वो बढ़ता है, लेकिन यहाँ पर पी आर रेशियो यानी प्रोडक्शन और रेस्पिरेशन यानी उत्पादन तथा उसके श्वसन की जो दर और उनका जो अनुपात होता है ये लगभग एक से अधिक जो है पाया जाता है इसकी सभी सीरल स्टेज या क्रम की अवस्थाओं के अंतर्गत। अगला चेंज आता है the food chain relationship become more complex and succession proceed. तो इनमें जो खाद्य श्रृंखलाएँ होती है इनके रिलेशनशिप जो है अधिक जटिल प्रकार की हो जाती है जैसे जैसे सक्सेशन या अनुक्रमण बढ़ता है। Nutrients in the young stage यानी प्रारंभिक अवस्था में जो न्यूट्रिएंट्स या पोषक तत्व होते हैं are allocated mostly in the soil और ये अधिकांश सॉइल में पाए जाते हैं। But as the seral stages advance, जैसे जैसे क्रम की अवस्थाएँ बढ़ती है, nutrients gets allocated more in vegetation. तो ये जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं या पोषक तत्व होते हैं वो वेजिटेशन के अंदर डिपॉजिट होना शुरू हो जाते हैं एंड लेस इन सॉइल और मृदा के अंदर जो है वो कम हो जाते हैं। Further the nutrient cycling become more close to और intrabiotic with an efficient cycling mechanism. तो जैसे जैसे ये आगे बढ़ता है इसमें तो न्यूट्रिएंट साइक्लिंग जो पोषक तत्वों के चक्र जो होते हैं ये अधिक क्लोज प्रकार के हो जाते हैं या ये इंट्राबायोटिक हो जाते हैं और इनमें एफिशिएंट साइक्लिंग मैकेनिज्म भी पाई जाती है, यानी एक दक्षतापूर्वक ये सभी न्यूट्रिएंट्स का चक्रीकरण करते रहते हैं। Whereas in the young stage the nutrients easily leak out from the system. जबकि यंग स्टेज यानी प्रारंभिक अवस्था के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं या पोषक तत्व होते हैं वो आसानी से उस सिस्टम से बाहर निकल जाते हैं, यानी जो वहाँ पर वनस्पति होती है वहाँ अधिक न्यूट्रिएंट्स जो है वो प्रारंभिक अवस्था में वो कलेक्ट नहीं कर पाते हैं।
Example, the cycling is more of an open type. तो प्रारंभिक अवस्था में जो साइक्लिंग होती है इन पोषक तत्वों की, वो खुले प्रकार की होती है, जबकि जैसे ही ये अधिक जटिल प्रकार के यानी सीरियल स्टेजेस बढ़ती है, वहाँ पर अधिक क्लोज प्रकार के जो है वो साइक्लिंग पाई जाती है। Thank you so much. इसके बाद का भाग हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे।